जो खाकी के अंदर भगवा है, उन्होंने हमारे साथ ये डकैती करी है कि अगर धारा 144 लगाई है तो वो हमारे लिए क्यों है? एक विचारधारा को सर इंस्टीट्यूशंस में, यूनिवर्सिटीज में शाखा, यूनिवर्सिटी माने विश्व का ज्ञान जो चीजें आपको देती है, यूनिवर्स का ज्ञान, दलितों का प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट ऐसे नहीं कि सर हमें सिर्फ अंबेडकर की बात नहीं करनी है, मजलूमों के साथ खड़े होना और अपने समाज के हक के लिए आंखों में आंखें डाल के लड़ना। अगर ये बगावत है तो सर ऐसी बगावत बार बार करेंगे और मंजूर है, और हम डरते नहीं सर इनकी जेलों से, इनकी मत हमें फूल बोलो, अब हम फूलन है, लेकिन हमारा साथ दो, हम आपके बच्चों की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम सच की लड़ाई लड़ रहे हैं।
डॉक्टर रितु, थोड़ा सा अपने नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मेरे साथ डॉक्टर रितु हैं और सारा मामला पब्लिक डोमेन में है। पिछले 125 दिनों से लगातार देश की राजधानी दिल्ली में delhi university कैंपस के आर्ट फैकल्टी में वो धरने पर बैठी हैं। वो daulat ram college में पढ़ाती थीं और उनके साथ जातिवाद हुआ, उनको बेवजह इलीगल तरीके से टर्मिनेट कर दिया गया। उसके बाद वो लीगल लड़ाई भी लड़ रही हैं, संवैधानिक लड़ाई भी लड़ रही हैं। लेकिन ताज्जुब की बात है कि उनको अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए डेमोक्रेटिक तरीके से, संवैधानिक तरीके से धरना प्रदर्शन भी नहीं करने दिया गया, उनको वहां से डिटेन कर लिया गया। आगे डॉक्टर रितु से समझेंगे कि वो इसको अब आगे कैसे इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगी और उनको समाज से क्या अपेक्षाएं। डॉक्टर रितु, बहुत बहुत स्वागत है आपका National Dastak पर। और आ, क्या आ, आपको डिटेन किया गया, पूरा देश ने देखा, पूरा देश जानना चाह रहा है कि आगे क्या।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपका और National Dastak का, जिन्होंने हमारी आवाज पहुंचाई। पहले दिन से आप लोग हमें कवर कर रहे हो और शायद इसी वजह से हमारी आवाज जन जन तक पहुंची है। और आगे सर सभी अब तो जन जाहिर है कि जग जाहिर है कि किस तरीके से इलीगल तरीके से हमें उठाया गया, कैसे हमें जिसे कहते हैं ना डकैती की गई। चोरी भी बहुत छोटा शब्द है, जो खाकी के अंदर भगवा है, उन्होंने हमारे साथ ये डकैती करी है। पूरा अपॉर्चुनिटी देखी गई कि कब डॉक्टर तू यहाँ से भागे, कब जाती हैं, वो पूरी जासूसी करेगी, अच्छा मैं इस समय धरने पे नहीं हूँ, और ये सारा कांड किया गया। जबकि एसएचओ साहब मॉरिस नगर के रेगुलर मेरे साथ टच में हैं, वो मुझे बता सकते थे, पूछ सकते थे। जैसे वो कभी कोई बड़ी कॉल होती है हमारी तो वो मुझसे बात करके पूछते हैं कि आज कौन आ रहा है, क्या है परिस्थितियां वहां की, but he didn't call any any time. Then अब सिचुएशन ये है कि सर वहां पे आज हमारे धरने को 141 दिन पूरे हुए हैं, ये धरना वैसे ही चल रहा है, बस ये बात है कि जैसे ही रात होने लगती है, 8 9 10 बजते हैं तो वो हमें डिटेन कर लेते हैं। आज उन्होंने हमें जल्दी डिटेन कर लिया, वहां पे बैठे थे <coughs> हम भी पूरा संविधान को मानते हुए जैसे ही वो हमें डिटेन करते हैं, हम उठ के वो हमें बोलते हैं कि अब आपको डिटेन किया जा रहा है, वो वार्निंग्स पे वार्निंग्स देते हैं। जब वो आते हैं हमें हाथ लगाते हैं तो हम उठ के चले जाते हैं। लेकिन अब कल मैटर कोर्ट में है, हमने इन पे एफआईआर डकैती की, जिस तरीके से हमारे साथियों के डॉक्यूमेंट्स, मेरे डॉक्यूमेंट्स और बहुत सारी चीजें हमारी, हमारा पूरा धरना प्रदर्शन जो पीसफुल तरीके से चल रहा था वो हटाया गया। उसकी अब कल कोर्ट में हियरिंग है 156(3 में, तीस हजारी में, तो उसके बाद सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन धरना सर वहीं लगे।
ये तीन से चार डिग्री टेम्परेचर है दिल्ली में, अपनी सेहत का भी ख्याल रखिए आप। और पूरा घटना एक बार फिर से देश को बताइए कि आपके साथ हुआ क्या दरअसल।
तब बेसिकली ये अगर आपको मैं बता दूं सबको ही कि एक एक महिला, जातिवादी महिला, क्योंकि ये क्राइटेरिया है आपका दिल्ली विश्वविद्यालय में या किसी भी विश्वविद्यालय में आज के टाइम पे, खासकर 2014 के बाद से अगर आपको कुछ करना है, नौकरी चाहिए, बड़े लेवल पे चाहिए, अगर आपको vice chancellor, principal, registrar, dean बनना है या फिर कोई नेता बनना है, तो आपका क्रिमिनल होना जरूरी है। तो आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड होना चाहिए कि आपने दलितों पर कितने अत्याचार किए हैं, मुसलमानों को कितना मारा है और क्या क्या किया है उनके साथ, क्या क्राइटेरिया, तब आपका सिलेक्शन होता है। That is the criteria. So ये लेडी जो थी डॉक्टर सविता राव, इनका पूरा क्राइटेरिया ये फिट इन कर रही थी उस चीज में, हर चीज में, जिस तरीके से मेरा शोषण किया। मैं पहली नहीं थी सर, मैंने जैसे बार बार लोगों को ये चीज बताई है कि जो चार्जशीट है वो खाली डॉक्टर रितु पे जो शोषण हुआ उसके ऊपर चार्जशीट नहीं है। वो चार्जशीट पूरा जो वो पहले जिस कॉलेज में, कालिंदी कॉलेज में प्रिंसिपल थी डॉक्टर सविता सविता राव, उस कॉलेज में टीचर थी, कालिंदी कॉलेज की पहली दलित महिला प्रिंसिपल बनी थी दिल्ली विश्वविद्यालय के इतिहास में, उनका नाम था नूला मौर्य। ये वहां पे फिजिक्स डिपार्टमेंट में teacher, as a teaching teacher के पद पे पढ़ाती थी, असिस्टेंट प्रोफेसर। इन्होंने उस महिला को खून के आंसू रुला दिए, इतना जातिगत भेदभाव किया कि वो जो मैडम थी प्रोफेसर अनुला मौर्य, अभी वो जोधपुर यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर है मैडम अनुला मौर्य। उस टाइम पे उन्होंने भर भर के चिट्ठियां, उस टाइम पे आई थिंक कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, लेकिन एंड होते होते जब उन्होंने इस, इसको कॉलेज से टर्मिनेट किया था तब बीजेपी वापस आ गई थी। तो जब उन्होंने इस, इस महिला को टर्मिनेट किया तो वो भी रीजन क्या था, उन्होंने यूनिवर्सिटी को और एमएचआरडी को, मिनिस्ट्री को लिख कर भेज।
मतलब एक प्रोफेसर अपने प्रिंसिपल को टॉर्चर कर रहा था जाति के आधार पर।
जी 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 सर, दम है ना, क्योंकि वो ऐसे, मैंने आपको बताया कि वो रणबीर सेना,
पूरा सिस्टम सिस्टम काम करता है। हाँ,
जी वो रणबीर सेना से जुड़ी हुई है। जो रणबीर सेना है, जो जिन्होंने दलितों पे अपराध करते थे, वो सेना उसकी मेंबर है वो। तो वो तो इस चीज की धमकियां खुलेआम कॉलेज में सबको देती है, उन्होंने मुझे इस चीज की धमकियां दी हैं। तो उनको एक वो बल था कि मैं तो कुछ भी कर जाऊंगी, और इनका शोषण तो हम सदियों से करते हैं, तो उसको इस चीज से जेलस या नफरत कुछ कह लो, ये सारी चीजें थी। तो प्रिंसिपल ने, वो जो उस टाइम के नूरा मौर्य प्रिंसिपल थी, उन्होंने इतनी भर भर की चिट्ठियां इस लेडी के बारे में एमएचआरडी को, यूजीसी को और यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार को लिखी हुई थी। वो सारी की चिट्ठियां जो मेंटल हैरेसमेंट, जो कास्ट, जो जिस तरीके से जाति के आधार पे, नस्ल के आधार पे, मुस्लिम्स कुछ टीचर्स थे उस कॉलेज के, उन्होंने इनके व्यवहार के बारे में, जाति जिस तरीके से उन्हें टॉर्चर करती थी, वो चिट्ठियां सर मेरी जब इन्वेस्टिगेशन चल रही थी मेरे केस की, तो जो मेरे आईओ थे इन्वेस्टिगेशन के दौरान उन्होंने वो सारा डेटा पुराना इनका काला चिट्ठा जो था वो सारा का सारा एब्जॉर्ब कर लिया इन्वेस्टिगेशन के दौरान। इसी वजह से जो कॉलेज की चेयरपर्सन थी, जिसका कॉलेज है, जो daulat ram college की कर, का, करता धरता है, उन्होंने भी मेरे फेवर में चिट्ठी लिखी और सविता रॉय के व्यवहार के बारे में बताया कि कितनी बड़ी क्रिमिनल माइंडसेट की, एंटी एस सी एस टी इसकी माइंडसेट है और इससे बर्दाश्त नहीं होता। ये डॉक्टर रितु से इसलिए नफरत करती थी क्योंकि डॉक्टर रितु इसकी नजर में एक दलित की परिभाषा में फिट फिट नहीं होती थी, एक स्टीरियोटाइप में, तो इसलिए इन्होंने डॉक्टर रितु को प्रताड़ित किया और ये किया। बट सर चलेगा, आप गाली दे रहे हो चलेगा, उसका सामना हम कर रहे हैं। आप बदतमीजी कर रहे हो तो भी हम सह रहे हैं क्योंकि नौकरी चाहिए। आप बच्चों, मेरे बच्चों को ये बता रहे हो क्लास में जिसमें मैं पढ़ा रही हूँ कि मैडम रिजर्व कैटेगरी से आती हैं, मतलब जानबूझ के किसी ना किसी बात में जब कभी एनुअल एनुअल फंक्शन चल रहा है, मीटिंग में
तरह के इंसिडेंट हुए हैं आपके, मतलब आपके क्लासरूम में उन्होंने जाके कहा कि ये रिजर्व कैटेगरी से हैं।
एनुअल डे चल रहा था, एनुअल डे में क्या होता है कि टीचर्स का भी फंक्शंस होते हैं, टीचर्स के भी प्रोग्राम होते हैं, तो एनुअल डे में सब जो साल के अंदर एक्टिविटीज होती हैं आपको प्राइजेस मिलते हैं। तो ये कॉलेज ये बता रहा था कि देखो हम टीचर्स डे पे टीचर्स के मैचेस भी करवाते हैं, टीचर्स को भी स्पोर्ट्स खिलवा खिलाते हैं। तो बहुत सारे बच्चे खड़े थे मेरे स्टूडेंट्स जो जिनको ये पता था कि मैं मैं एक्चुअली बैडमिंटन की नेशनल प्लेयर रही हूँ, तो उन स्टूडेंट्स को पता था, उन्होंने मेरी प्रोफाइल चेक की होगी सोशल मीडिया पे, बच्चे तो सब देखते हैं, उनको ये पता था कि मैम बैडमिंटन की नेशनल प्लेयर भी रही हैं। और जब बैडमिंटन के मैच की बारी आई तो सब टीचर्स आ गए एक रूम के अंदर मैच खेलने के लिए, तो सब बच्चे स्पोर्ट्स के चिल्लाने लगे कि रितु मैडम खेलेंगी, रितु मैडम। तो उनके सामने उन्होंने जोर से कहा क्यों रिजर्व कैटेगरी के मैचेस थोड़ी हो रहे हैं, ये कोई एस सी एस टी के मैचेस थोड़ी हो रहे हैं, सब खेलेंगे। सर ये क्या मतलब था? और बच्चे एकदम से ऐसे,
और कुछ ऐसा इंसिडेंट जो आप देश को बताना चाहें? वैसे तो रोहित वेमुला से लेकर अंगुली ऐतिहासिक प्रमाण है कि किस तरह से एकलव्य के अंगूठे काटे गए। और कुछ इंसिडेंट जो आप देश के साथ शेयर करना चाहती हो जो जाति विशेष के वजह से आपके साथ हुआ?
बहुत कुछ हुआ सर। आ, जब मुझे ऐसा लगता है कि जब आप पढ़ते लिखते हो और आपकी एक पर्सनालिटी डेवलप होती है, आप हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जब आके हक की बात करने लगते हो ना, तब आप हाशिए पे आ जाते हो। आप ऐसे टारगेट पे आते हो कि या तो आपको ये इतना मजबूर कर दे कि आप रोहित वेमुला बनो, अदरवाइज ये आपको जीने नहीं देंगे। और जो मेरे साथ हुआ और आज भी जो पुलिस कर रही है, आप आके देखिए सर एक बारी, आप कई बारी आए हैं लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई, समटाइम्स मैं वहां नहीं थी। इन इनको हजम नहीं हो रहा था कि किस तरीके से ये कंफर्ट जोन में बैठ के प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वहां पे समाज ने दरिया, मैट सब कुछ ला दिया था, लेकिन इन्होंने हमसे वो भी छीन लिया, इन्होंने गद्दे भी छीन लिए, छत भी छीन ली। और आज पुलिस ये कह रही है हमारे लोगों को कि आप प्रोटेस्ट करो, हम प्रोटेस्ट करने से थोड़ी रोक रहे हैं, आप दिन दिन में करो, आप दस बजे आओ, सात बजे चले जाओ, छह बजे चले जाओ। सर कहने का मतलब क्या है कि अगर धारा 144 लगाई है तो वो हमारे लिए क्यों है? सर आप पूछ रहे हैं डिस्क्रिमिनेशन, 10 मीटर की, 10 या 20 मीटर की दूरी पे आपने देखा होगा एक दीवार के पीछे शाखा लगती है, जिस दीवार के इस साइड हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं उस साइड आरएसएस की शाखा लगती है। और मैं तमाम ऐसी वीडियोस आपके साथ शेयर कर सकती हूँ।
अंदर
एक विचारधारा को सर इंस्टीट्यूशंस में, यूनिवर्सिटीज में शाखा, यूनिवर्सिटी माने विश्व का ज्ञान जो चीजें आपको देती है, यूनिवर्स का ज्ञान, और वहां पर डाइवर्सिटी होनी चाहिए, वहां पे एक धर्म की शाखा है।
मतलब शाखा लगाने की अनुमति है, प्रोटेस्ट की अनुमति नहीं है।
यस यस यस, एक सोचिए सर, वो भी दलितों का प्रोटेस्ट। प्रोटेस्ट ऐसे नहीं कि सर हमें सिर्फ अंबेडकर की बात नहीं करनी है, अंबेडकर की विचारधारा को घर घर पे पहुंचाना नहीं है, सावित्रीबाई फूले की बात नहीं करनी, शाहू महाराज की बात नहीं करनी, आपने पेरियार की, बिरसा की।
डॉक्टर रितु, अगर अगर डॉक्टर रितु, आपको लगता है कि आप चूंकि समाज के संवैधानिक अधिकारों के लिए जागरूक कर रही थी लोगों को, फुले पेरियार अंबेडकर की विचारधारा को मानती थी, धरना प्रदर्शन तमाम, चाहे वो थर्टीन पॉइंट रोस्टर का मामला हो, जब भी कभी जातिगत उत्पीड़न के केसेज हुए आप सड़कों पर आई, इस वजह से, क्योंकि शेड्यूल कास्ट के तो और भी प्रोफेसर्स होंगे, आपको ब, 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 आपको पर्सनली इसलिए टारगेट किया गया क्योंकि आप वोकल थी, सोशली एक्टिव थी और समाज के हक अधिकार के लिए।
जी जी सर, एब्सोल्युटली सर, ये तो होना ही था और इसमें कोई शक और शुबा की बात नहीं है। जो भी वोकल है दिल्ली विश्वविद्यालय में, जिसने भी अपने हक की आवाज उठाई है, पहली बात, और दूसरी बात समाज की आवाज उठाई है, उसके साथ ये टारगेट तो होना ही है। हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है, बहुत सारे दलित प्रोफेसर हैं, बहुत सारे ओबीसी समाज से प्रोफेसर हैं, S C S T OBC, but दलाल बहुत खतरनाक चीज है। वो वो दूसरे का नहीं, अपने समाज का जब दलालगिरी करता है तो वो बहुत खतरनाक चीज है। तो आपको अगर सोशल जस्टिस में भाषण देना तो ढाई ढाई घंटे आप चुप बोल, नॉन स्टॉप बोलोगे, क्योंकि आपको प्लेन से जाने का टिकट मिलेगी, आपको वहां का टीए डीए मिलेगा, तो आपको स्टेटस बढ़ेगा, इसलिए आप सोशल जस्टिस में भाषण देंगे, लेकिन आप डॉक्टर रितु की लड़ाई लड़ने के लिए जमीन पे नहीं आएंगे। आप डॉक्टर रितु का उस समय साथ नहीं देंगे, क्योंकि मैं सबकी लड़ाई लड़ रही हूँ, मैं नौकरी नहीं मांग रही आपसे, मैं न्याय मांग रही हूँ। तो ये सजा मुझे मिली सच बोलने की, ये सजा मुझे मुझे मिली है सबका वो खड़े होने की, सबके साथ। और अगर लोग कहते हैं कि ये बगावत है, ये ये इस तरीके से करते हैं, तो सर मंजूर है। अगर इससे अपने हक की बात करना, मजलूमों के साथ खड़े होना और अपने समाज के हक के लिए आंखों में आंखें डाल के लड़ना, अगर ये बगावत है तो सर ऐसी बगावत बार बार करेंगे और मंजूर है। और हम डरते नहीं सर इनकी जेलों से, इनकी धम
डॉक्टर रितु, थोड़ा सा अपने अपने प्रोफाइल के बारे में बताएंगे, आपका एजुकेशन, आप कितना टैलेंटेड और मेधावी रही हैं।
सर ऑफ कोर्स मैंने ग्रेजुएशन किया है, मास्टर्स फर्स्ट डिवीजन में किया है, और उसके बाद मेरी पीएचडी हुई जो कि बहुत ही अच्छे लेवल पे मुझे अवार्ड हुई। पीएचडी अपनी delhi university से ही, मैं नेट क्वालिफाइड हूँ, आईसीएसआर की मैं फेलो फेलोशिप मिली है मुझे, अवार्ड हुई थी आईसीएसआर फेलोशिप। तो बहुत सारी चीजें हैं। फिर मैं दो बारी विदेश गई पेपर प्रेजेंट करने के लिए अपना, मुझे वहां से एक बारी तो मैं पहले गई खुद से, फिर दूसरी बारी मुझे वहां से इन्विटेशन आया, बुलाया गया, क्योंकि मैं आ, कुछ CASTEISM एंड रेसिज्म के आइडिया को क्लब करके एक एक्सप्लोरेटिव स्टडी कर रही थी साइकोलॉजी में, कि किस तरीके से वहां पे वेस्ट में ब्लैक्स के साथ होता रहा और हम लोगों के साथ कैसे ये सारी चीजें हुई। तो उन लोगों को मेरी स्टडी बहुत इंटरेस्टिंग लगी, तो अगली बार एक कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मुझे वहां से बुलाया, वहां से खर्चा दिया। तो ये सारी चीजें बहुत इंटरेस्टिंग रही है लाइफ में, हर चीज रही है।
आपने पीएचडी भी दिल्ली यूनिवर्सिटी से की है?
जी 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 जी, साइकोलॉजी डिपार्टमेंट delhi university, जिस जगह एक्चुअली मैं सर प्रदर्शन कर रही हूँ, धरना लगा के बैठी हूँ, उसके दस या बीस कदम की दूरी पे जहाँ विवेकानंद का स्टैचू, उसके लेफ्ट साइड पे मेरा डिपार्टमेंट है साइकोलॉजी।
आखिरी सवाल डॉक्टर रितु, आप देश से, समाज से और सिस्टम से क्या क्या गुहार लगा रही हैं, क्या अपील कर रही हैं?
सर मैं ये कह रही हूँ कि जब आपके बच्चे मजबूत हों और दम रख रहे हैं लड़ने का, और खासकर एक दलित और दूसरा दलित महिला होना ये दोहरी मार है, लेकिन जब इन सारे स्टीरियोटाइप्स को तोड़कर हम ये आपको कह रहे हैं कि मत हमें फूल बोलो, अब हम फूलन हैं, लेकिन हमारा साथ दो, हम आपके बच्चों की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम सच की लड़ाई लड़ रहे हैं, क्योंकि अगर हम नहीं बोले तो कोई नहीं बोलेगा।
अगर आप साथ नहीं दीजिएगा तो आपको रोहित वेमुला मिलेगा, आप अगर साथ नहीं दीजिएगा तो विकास मीना मिलेगा, जो अभी तीन दिन पहले आईआईटी कानपुर में नहीं रहे।
आप
अगर आप साथ नहीं दीजिएगा अपने छात्रों का, क्योंकि मीडिया अब जो जातिवाद का अड्डा है वो गांव नहीं है, अब जो जातिवाद का अड्डा है वो मीडिया है, जुडिशरी है, कॉलेज यूनिवर्सिटी है, ब्यूरोक्रेसी है, बिजनेस है।
जी जी।
वो नौकरियां हैं जो पावर सेंटर्स हैं, जहां पैसा है, नाम है, शोहरत है। अगर आप विकास, अगर आप साथ नहीं दीजिएगा डॉक्टर रितु का, तो पिछले पांच सालों में तेरह हजार S C S T B C के बच्चे को ड्रॉप आउट होने के लिए आई आई टी, आई आई एम और सेंट्रल यूनिवर्सिटी से मजबूर होना पड़ा है।
बिल्कुल बिल्कुल। ड्रॉप
आगे आपको तय करना है। मेरी कोशिश है कि तमाम जो शोषित वंचित समाज के लोग हैं उनकी तकलीफें आप तक पहुंचा पाएं। सोचिए अगर सोशल मीडिया न होता तो डॉक्टर रितु का केस भी दब गया होता। शुक्रिया डॉक्टर रितु, आप मेरे साथ जुड़ी रही और मुझे पता है आपका हाथ भी दर्द करने लगा होगा क्योंकि आप काफी समय से मोबाइल पकड़ी हैं, लेकिन मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नहीं नहीं सर कोई बात नहीं, लेकिन मैं फिर भी एक बात कहना चाहूंगी।
जी,
उन्नीस तारीख को हमारी बहुत बड़ी कॉल है, जो बंद ताले किए हुए हमारे, उसे खोलने की। मैं एक बात कहना भूल गई बीच में कि सर आप यकीन नहीं मानेंगे, जिस दिन से इन्होंने हमारा धरना उठाया उस दिन से यूनिवर्सिटी के गेट के बाहर, जहां से मैं अपने डिपार्टमेंट अभी भी रिसर्च करती हूँ, मैं अपने डिपार्टमेंट पढ़ने जा सकती हूँ, मैं लाइब्रेरी एक्सेस कर सकती हूँ, लेकिन इतना बड़ा ताला लगा है, तो वो ताला सिर्फ हमारे लिए है, ऐसे पूरा दिन खुला रहता है, जिस समय हम जाने लगते हैं तो वो ताला लगा देते हैं।
अभी भी आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में इनरोल हैं, अभी भी आप delhi university में इनरोल हैं,
तो उन बंद तालों जी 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 एनरोल सर, रिसर्चर तो ऐसा ही होता है ना सर, एनरोल क्योंकि मैंने पोस्ट डॉक के लिए भरा हुआ है, तो अगर मेरा होता है तो वो हो सकता है पोस्ट डॉक एनरोल, अभी उस तरीके से नहीं हूँ कागजों पे, लेकिन आप एक्सेस तो कर ही सकते हैं सर, आप रिसर्चर हैं, एक्सेस के लिए कोई वो नहीं होता, आप अपने सुपरवाइजर से मिल सकते हैं।
लेकिन आप वहाँ के एलुमनाई भी हैं, आप पीएचडी आपने वहीं से किया है।
जी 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 जी, मैं अपने सुपरवाइजर से मिल सकती हूँ, कभी भी, कभी भी डिपार्टमेंट जा सकती हूँ।
आप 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 कंप्लीट कीजिए आप अपना जो आप कहना चाह रही थी।
जी जी, तो मैं ये कह रही थी कि उन्नीस तारीख को हमारा सुबह दस बजे का कॉल है, तो दस बजे की पूरे भारत से ये एक मैसिव मास मूवमेंट आप देखेंगे, पूरे भारत के लोगों को मैं आपके चैनल के माध्यम से देखना चा, बताना चाहती हूँ कि जो भी आना चाहते हैं, इस अन्याय के खिलाफ हो रही ये जंग है, मान सम्मान की जंग छिड़ चुकी है, तो इसमें जरूर साथ दें, क्योंकि एक एग्जाम्पल सेट करना बहुत जरूरी है, ताकि पूरे भारत में जब किसी दलित, आदिवासी, शोषित, वंचित समाज के बच्चे के साथ कोई ऐसा करने की कोशिश करे तो उनको दिल्ली विश्वविद्यालय में डॉक्टर रितु का ये संघर्ष याद आए और वो हिम्मत ना करे आपके बच्चों को हाथ लगाने।
मैं जंग से एक शब्द जोड़ देता हूं, ये डेमोक्रेटिक संवैधानिक जंग है। शुक्रिया डॉक्टर रितु हमसे बातचीत करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, अपना ध्यान रखिए।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर जी, बहुत शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।